पास कुछ IC है यहाँ पे, ये आप देख रहे हैं, आठ पिन की IC है, ये है, और ये IC है T B I eight one zero. ये एक IC है सेवन फोर नाइन ज़ीरो। अब हम देखेंगे इसकी Pin Number कैसे काउंट करेंगे, इसका पिन कॉन्फ़िगरेशन कैसे होता है। ये देखिए, ये है IC, इसकी पिन कैसे काउंट करेंगे। इसमें एक ऊपर की तरफ देखोगे, एक ऐसे कर्व बना होता है, ये देख रहे हैं IC में। और हम इस साइड से, लेफ़्ट साइड से काउंटिंग स्टार्ट करते हैं। यहाँ डॉट बना होता है, अगर नहीं भी बना है तो इस तरह से काउंट करेंगे, वन टू थ्री फोर, फिर वापस ऐसे जाएंगे फाइव सिक्स सेवन एट। यानी कि जो ये एट पिन की IC है, IC ट्रिपल फाइव, इसकी काउंटिंग ऐसे होगी एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी की सुइयों के चलने की विपरीत दिशा में। यानी अगर ये कट है तो वन टू थ्री फोर और फिर यहाँ आएंगे फाइव सिक्स सेवन एट, ऐसे होगी। इसी तरह ये दूसरी IC है, उसका भी सेम वही फंक्शन है। ऐसे रखेंगे, टॉप व्यू से लेंगे, टॉप से देखेंगे और ये ऐसे काउंट करेंगे, one two three four five six seven, seven pin इधर है, सेवन इधर है, तो ऐसे फोर्टीन यहाँ तक आके ख़त्म होता है। इसी तरह ये पिन, इसका भी ऐसे ही देखेंगे, कंपोनेंट के टॉप व्यू से देखेंगे, बैक साइड से नहीं देखेंगे, जिधर पिन है उधर नहीं देखेंगे, टॉप से देखेंगे और एंटी क्लॉकवाइज काउंट करेंगे one two three four and इधर से लास्ट तक। ऐसे ही सभी IC का काउंट करेंगे। ये IC बेस है, इसमें भी ऐसे कर्व बना हुआ है। आपको पता है जो IC ख़राब होती है, सोल्डरिंग डिसोल्डरिंग बार बार करनी पड़ती है, उसके लिए IC बेस यूज़ करते हैं। तो उसके लिए क्या करते हैं, ये जो स्लॉट है सेम उसी तरह से हम उस IC को वहाँ पे रखेंगे, ये यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे जो स्लॉट है और यहाँ पे इसको लगा देंगे इसके ऊपर, और जो IC बेस है उसकी सोल्डरिंग करते हैं। और अगर कोई फॉल्ट होता है IC में, IC बेस से निकाल करके उसको कर देते हैं। तो आप ये चैनल सब्सक्राइब करिए अगर आप पहली बार आए हैं, और लाइक करें और कमेंट करें कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। Thank you.